थर्सडे को eknath shinde ने महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर और fadnavis ने deputy chief minister पोस्ट की शपथ ली। पॉलिटिकल बैलेंस के लिहाज से इस फैसले को भले ही मास्टर स्ट्रोक कहा जा रहा है, लेकिन पावर बैलेंसिंग में सीएम के सामने deputy cm कहीं नहीं टिकता है। आज के इस वीडियो में बात करेंगे deputy cm पोस्ट होता क्या है, पहले deputy cm कौन थे, deputy cm के राइट, सैलरी और अलाउंस क्या होते हैं, क्या जिस तरीके से प्रेसिडेंट के बाद वाइस प्रेसिडेंट के पास स्पेशल राइट्स होते हैं, क्या उसी तरीके से सीएम के बाद भी deputy cm के पास भी स्पेशल राइट्स होते हैं, क्या जब स्टेट में सीएम नहीं होते हैं तो deputy cm राज्य को अपने अनुसार से चला सकते हैं।
मैं बात नहीं करता आपसे। नहीं नहीं नहीं।
मी देवेंद्र गंगाधरराव fadnavis
मैं केशव प्रसाद मौर्य
मैं ब्रजेश पाठक
मी महाराष्ट्र राज्याचा उपमुख्यमंत्री म्हणून।
ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित
उप मुख्यमंत्री के रूप में।
अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा।
साल 1989 की बात है जब उस वक्त के president of India Ramaswamy Venkataraman Devi Lal Chaudhary को शपथ दिला रहे थे। राष्ट्रपति उन्हें मंत्री पद की शपथ दिला रहे थे, जबकि देवीलाल खुद को बार-बार उप प्रधानमंत्री बोल रहे थे। आखिरकार हार कर वेंकटरमन ने उन्हें टोकना छोड़ दिया। बाद में सुप्रीम कोर्ट तक मामला चला गया। वहां पे कोर्ट ने कहा कि भले वो खुद को डेप्यूटी पीएम माने, लेकिन उनके राइट्स केंद्रीय मंत्री जैसे ही रहेंगे, क्योंकि Constitution में ये टर्म कहीं पे भी नहीं है। यही बात deputy cm पर भी लागू होती है। वैसे देखा जाए तो deputy prime minister का जो पोस्ट है, आजादी मिलने के बाद बहुत लंबे समय तक नहीं चल पाया था। deputy prime minister का पोस्ट यूनियन कैबिनेट में जितने भी मिनिस्टर्स होते थे उसमें सबसे सेकंड हाईएस्ट रैंक की पोस्ट deputy prime minister की होती थी। इंडिया ने आज तक कुल मिलाकर के सात deputy prime minister देखे हैं, जिसमें से सबसे पहले deputy prime minister थे सरदार Vallabhbhai पटेल, इनके बाद मोरारजी देसाई, फिर चौधरी चरण सिंह, फिर आते हैं आपके बाबू जगजीवन राम, इनके बाद यशवंत राव बलवंत राव, इनके बाद चौधरी देवीदयाल और एट लास्ट लाल कृष्ण आडवाणी। किस्सा देश के पहले deputy cm का है। बात एक अक्टूबर 1953 की है, तब की मद्रास प्रेसिडेंसी से तेलुगु भाषी इलाकों को काट कर आंध्र प्रदेश स्टेट बनाया गया। टी प्रकाशम इस नए राज्य के पहले सीएम बने। उन्होंने Neelam Sanjeeva Reddy को अपना deputy cm बनाया। देश में deputy cm बनाने का ये पहला मामला था। 1 नवंबर 1956 को हैदराबाद के एक बड़े हिस्से और आंध्रा राज्य को मिलाकर के एक नया राज्य आंध्र प्रदेश बना। सीएम बने Neelam Sanjeeva Reddy. रेड्डी ने अपनी शपथ लेने से पहले ही बोल दिया था कि deputy cm नहीं बनाएंगे। वो बोले कि deputy cm का पोस्ट एकदम गैर जरूरी पोस्ट है। तब संजीवा रेड्डी ने अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे ये कमेंट किया था, लेकिन आज भी ये सच है। 1956 में देश के पहले deputy cm आंध्र स्टेट के Neelam Sanjeeva Reddy बने। बाद में वो आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर और राष्ट्रपति भी बने थे। आपको शायद जानकर आश्चर्य हो सकता है, लेकिन ये सच है कि deputy cm Constitutional post नहीं है। हमारे Constitution में deputy cm जैसी कोई पोस्ट नहीं है, कोई ऐसी व्यवस्था नहीं है। वो शपथ भी लेते हैं तो राज्य मंत्री के रूप में शपथ लेते हैं। deputy cm पोस्ट पर बैठे व्यक्ति को सीएम के बराबर पावर और राइट्स नहीं होते हैं।
ऐसा भी नहीं है कि वो सीएम के ना होने पे या उनके एब्सेंस में वो सरकार चलाएं, यानी उन्हें सीएम के प्रदेश से कहीं बाहर जाने पर प्रदेश की अगुवाई करने का राइट मिल जाए, ऐसा भी नहीं होता है। कई बार ऐसा होता है कि चीफ मिनिस्टर राज्य से बाहर कहीं ट्रैवल कर रहे होते हैं या किसी विदेश यात्रा पर होते हैं, तो ऐसे में जरूरी कामों को पूरा करने के लिए चीफ मिनिस्टर अपने कैबिनेट में से किसी सीनियर मोस्ट लीडर को, किसी सीनियर मोस्ट मिनिस्टर को कुछ पावर दे करके जाते हैं। ये जरूरी नहीं कि वो व्यक्ति डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर ही हो। Constitution का आर्टिकल 164 चीफ मिनिस्टर और उनके मिनिस्टर के अपॉइंटमेंट की बात करता है, लेकिन उसमें deputy cm जैसे पोस्ट की कोई बात नहीं कही गई है। कोई deputy cm कितना ताकतवर होगा ये उसे दिए गए डिपार्टमेंट से तय होता है। हाँ, इतना जरूर है वो cabinet minister होता है, इसलिए कैबिनेट की मीटिंग में वो हिस्सा लेता है। deputy cm उतना ही ताकतवर होता है जितना ताकतवर डिपार्टमेंट उसे सीएम के द्वारा दिया जाता है। आमतौर पर सीएम होम और विजिलेंस डिपार्टमेंट अपने पास ही रखता है। होम डिपार्टमेंट के जरिए चीफ मिनिस्टर स्टेट के पुलिस और लॉ एंड ऑर्डर के मामले में, विजिलेंस के जरिए करप्शन के मामलों में, इन सभी चीजों पे सीधे अपना कंट्रोल रखता है। राज्य में क्लास वन ऑफिसर के ट्रांसफर और पोस्टिंग एकमात्र चीफ मिनिस्टर का ही राइट होता है। इस मामले में deputy chief minister का कोई राइट नहीं होता है। deputy chief minister को सरकार के कैबिनेट लेवल के बाकी मंत्रियों के बराबर तनख्वाह और अलाउंस मिलता है। एडमिनिस्ट्रेटिव मामलों में भी deputy cm के पास चीफ मिनिस्टर को मार्क की गई फाइल को देखने का राइट नहीं होता है। सच तो ये है कि डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर को भी बाकी मिनिस्टर की तरह उनको जो भी डिपार्टमेंट दिए गए हैं, उनसे जुड़ी जो भी फाइलें हैं, उनको पास करवाने के लिए चीफ मिनिस्टर को भेजनी होती है। deputy cm कैबिनेट की बैठक की अध्यक्षता नहीं कर सकता है। deputy cm किसी स्पेशल सर्कमस्टांसेस में चीफ मिनिस्टर के लिखित डायरेक्शन पर ही कैबिनेट बैठक की अध्यक्षता करता है। चीफ मिनिस्टर ऐसा डायरेक्शन किसी भी दूसरे मंत्री के लिए भी दे सकता है। deputy chief minister अपने डिपार्टमेंट के अलावा दूसरे डिपार्टमेंट को कोई भी डायरेक्शन नहीं दे सकता है। दूसरे मंत्रियों की तरह deputy cm को भी अपने डिपार्टमेंट में बजट से ज्यादा खर्च करने के लिए चीफ मिनिस्टर की परमिशन लेनी होती है। और मान लीजिए कि अगर deputy cm का पोस्ट Constitution में होता तो ऐसे में कोई भी फाइल प्रॉपर चैनल से होते हुए ऊपर जाती, यानी कि मुख्यमंत्री से पहले वो उप मुख्यमंत्री के पास पहुंचती और फिर उसके बाद मुख्यमंत्री तक पहुंचती, लेकिन ऐसा नहीं होता है। पॉलिटिकल बैलेंसिंग का एक बहुत ही अहम टूल बन गया है deputy cm का पोस्ट। सबसे बड़ा सवाल ये है कि जब Constitution में deputy cm जैसी कोई पोस्ट नहीं है तो उस पोस्ट को पार्टी आज के समय में रेवड़ी की तरह क्यों बांट रही है? इसको हम दो एग्जाम्पल के जरिए समझने की कोशिश करते हैं। जब कोई सिंगल पार्टी सरकार बनाती है तो अलग-अलग जाति और क्षेत्र के रिप्रेजेंटेशन देने के नाम पर उस जाति और क्षेत्र से आने वाले नेताओं को deputy cm बनाती है। वहीं जब किसी राज्य में गठबंधन की सरकार बनती है तो बाकी जो दूसरे प्रमुख सहयोगी दल हैं उनको भी बराबर का रिप्रेजेंटेशन देने के नाम पर उस पार्टी के बड़े नेता को deputy cm का पोस्ट देती है। आज के वक्त में deputy cm पॉलिटिकल बैलेंसिंग का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल हो गया है, यानी ये पोस्ट सिर्फ पॉलिटिकल जरूरतों को पूरा करती है। देश में इस समय 11 राज्यों में कुल मिलाकर के 17 deputy cm हैं। आंध्र प्रदेश में 5 deputy cm है, जबकि यूपी में और बिहार में दो-दो deputy cm है।
सुशील मोदी सबसे लंबे समय तक deputy cm रहने वाले व्यक्ति हैं, जो कि 11 साल तक बिहार में deputy cm रहे हैं। बात करें आंध्र प्रदेश की तो पांच क्षेत्रों को साधने के लिए पांच deputy cm आंध्र प्रदेश में हैं। आंध्र प्रदेश में देश में सबसे ज्यादा deputy cm है। इनके अपॉइंटमेंट का मकसद आंध्र प्रदेश के पांच प्रमुख क्षेत्रों को रिप्रेजेंटेशन देना है। अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश की तो दो प्रमुख जातियों को साधने के लिए दो deputy cm यूपी में हैं। यूपी में मार्च 2022 विधानसभा चुनाव जीतने के बाद बीजेपी ने जाति समीकरण साधने के लिए दो deputy cm बनाए थे। Deputy CM Keshav Prasad Maurya OBC से आते हैं, जबकि deputy cm ब्रजेश पाठक ब्राह्मण हैं। केशव प्रसाद मौर्य यूपी में बीजेपी का ओबीसी चेहरा है। यूपी में ओबीसी की आबादी 43.13% है। यही वजह है कि विधानसभा चुनाव 2022 में हार के बावजूद केशव प्रसाद मौर्य को योगी सरकार में फिर से deputy cm बनाया गया। वहीं दूसरी तरफ deputy cm ब्रजेश पाठक ब्राह्मण समुदाय से आते हैं। दरअसल यूपी में ब्राह्मण वोटर्स करीब 10% है और वो राज्य के करीब 115 सीटों का फ्यूचर डिसाइड करते हैं। अगर हम बात करें महाराष्ट्र की तो महाराष्ट्र में eknath shinde को सीएम के रूप में समर्थन देते हुए बीजेपी ने devendra fadnavis को deputy cm बनाया है। माना जा रहा है कि बीजेपी ने fadnavis को deputy cm इनडायरेक्ट तरीके से शिंदे सरकार पर मजबूत पकड़ के लिए बनाया है। 30 जून को दिन में सबको लग रहा था कि devendra fadnavis महाराष्ट्र के सीएम बनेंगे, लेकिन शाम साढ़े चार बजे तक खुद devendra fadnavis ने कहकर लोगों को चौंका दिया कि eknath shinde महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर होंगे। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा और गृह मंत्री अमित शाह के कहने के बाद fadnavis deputy cm बने हैं। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। ऐसे और भी वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।